प्रश्न पाँच, प्रत्येक को भिन्न के रूप में लिखें। प्रश्न पाँच का क, चार भागा सात, तो इसको भिन्न के रूप में लिखना है तो चार भागा सात को हम लिख सकते हैं चार बटा सात। देखिए चार भागा सात को हम लिख सकते हैं चार बटा सात, ठीक है, यानी चार को सात से भाग दिया जा रहा है। चार भागा सात का मतलब क्या है, चार को सात सात से भाग दिया जा रहा है, तो चार को ऊपर रखेंगे और सात को नीचे, क्योंकि सात से भाग देना है चार को, ठीक है। तो चार भागा सात बराबर लिख लेंगे चार बटा सात। ख, आठ भागा पच्चीस, आठ भागा पच्चीस का मतलब आठ को पच्चीस से भाग देना है, किसको, आठ को, तो आठ को ऊपर रखेंगे, किससे भाग देना है, पच्चीस से, तो पच्चीस को नीचे। ग, दस भागा पंद्रह, तो दस को पंद्रह से भाग देना है, तो दस को पंद्रह से भाग देना है, तो दस को ऊपर रखेंगे, पंद्रह को नीचे, यानी दस बटा पंद्रह हम इसको लिख सकते हैं। चालीस भागा पचास, तो चालीस को पचास से भाग देना है, चालीस को किससे भाग देना है, पचास से, तो चालीस भागा पचास को हम लिख सकते हैं चालीस बटा पचास, चालीस को ऊपर लिखेंगे, जिससे भाग देना है उसको नीचे, तो चालीस बटा पचास हो गया। प्रश्न छः, जोड़ें। प्रश्न छः का क, एक बटा पाँच जोड़ तीन बटा पाँच, तो इसको जोड़ना है। तो देखिए हर बराबर है, हर बराबर है पाँच और यहाँ भी पाँच है, तो पाँच पाँच का लघुत्तम पाँच हो जाएगा, ठीक है, पाँच पाँच का लघुत्तम पाँच होगा। तो जब हर बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे, तो अंश में है एक और तीन, तो उसको लिख देंगे क्योंकि हर बराबर है, तो हर बराबर रहने पे अंश में जो रहता है उसको लिख देते हैं। तो एक प्लस तीन बटा पाँच हो गया, यानी इसका उत्तर आ गया चार बटा पाँच। तो एक बटा पाँच जोड़ तीन बटा पाँच हो जाएगा चार बटा पाँच, तीन और एक कितना होगा, चार होगा।
ख, चार बटा ग्यारह जोड़ तीन बटा ग्यारह, चार बटा ग्यारह जोड़ तीन बटा ग्यारह। तो यहाँ पे ग्यारह ग्यारह का लघुत्तम ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह ग्यारह का लघुत्तम ग्यारह, तो हर दोनों का बराबर है, ठीक है, हर बराबर है तो अंश में जो है उसी को लिखेंगे। तो अंश में है चार और तीन, यानी सात बटा ग्यारह हो जाएगा इसका उत्तर। तो चार बटा ग्यारह जोड़ तीन बटा ग्यारह हो गया सात बटा ग्यारह। ग, सात बटा पंद्रह जोड़ चार बटा पंद्रह, तो यहाँ पे हर बराबर है तो पंद्रह पंद्रह का लघुत्तम हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह पंद्रह का लघुत्तम पंद्रह होगा। तो जब हर बराबर है तो अंश में जो है उसी को लिखेंगे, तो सात है यहाँ पे और चार है, तो हर बराबर रहने पे अंश जो होता है उसी को लिख लेते हैं। तो सात चार ग्यारह बटा पंद्रह, इसका उत्तर आ गया ग्यारह बटा पंद्रह। घ, पाँच बटा इक्कीस जोड़ आठ बटा इक्कीस, तो यहाँ पे भी हर बराबर है, तो हर बराबर रहने पे जैसे इक्कीस इक्कीस का लघुत्तम इक्कीस होगा, तो हर बराबर है तो अंश में जो है उसी को लिखेंगे। तो पाँच जोड़ आठ यानी आठ पाँच तेरह बटा इक्कीस, इसका उत्तर आ गया तेरह बटा इक्कीस। अड़ा, अड़ा में है एक बटा दो जोड़ एक बटा तीन, एक बटा दो जोड़ एक बटा तीन है, तो यहाँ पे देखिए हर अलग अलग है, तो हर का लघुत्तम क्या होगा, दो और तीन का लघुत्तम हो जाएगा दो तिया छः, ठीक है, दो और तीन का लघुत्तम क्या होगा, छः होगा। तो हर का पहले लघुत्तम निकालेंगे, उसके बाद हर से इसको भाग देंगे, तो दो से छः कितना बार में कटता है, तीन बार में, तो तीन और एक को गुना कर देंगे। अब जो दो से छः को भाग देंगे तो जो भागफल आएगा उसको और एक को जो ऊपर है उससे गुना कर देंगे, तो दो तिया छः, तीन आया, तो तीन गुना एक तीन, तीन दूना छः, दो बार में कटेगा तो दो गुना एक दो लिखेंगे, यानी इसका उत्तर आ गया पाँच बटा छः। च चार बटा पाँच जोड़ तीन बटा दस, चार बटा पाँच जोड़ तीन बटा दस, तो पाँच और दस का लघुत्तम क्या होगा, दस होगा। ठीक है, पाँच और दस का लघुत्तम दस हो जाएगा। तो पाँच दूना दस, देखिए पाँच से दस दो बार में कटता है तो दो और चार को गुना कर देंगे, चार दूना आठ हो जाएगा। पाँच दूना दस तो चार दूना आठ लिख लेंगे। तो पाँच और दस का लघुत्तम दस होगा, तो पाँच दूना दस, देखिए पाँच से दस दो बार में कटता है तो चार और दो को गुना कर देंगे तो आठ हो जाएगा, यानी पाँच दूना दस तो चार दूना आठ लिखेंगे यहाँ पे। दस से दस एक बार में कटता है तो तीन गुना एक तीन लिख लेंगे, तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह बटा दस, इसका उत्तर हो गया ग्यारह बटा दस। अब यहाँ पे ग्यारह को जब दस से भाग देंगे तो एक बार में लगेगा, ग्यारह को दस से भाग देंगे तो ठीक है कितना बार में लगेगा, एक बार में। एक रहेगा शेषफल तो एक यहाँ पे लिखेंगे और दस को नीचे लिख देंगे, यानी एक पूर्णांक एक बटा दस इसका उत्तर होगा। तो ग्यारह को दस से जब भाग देंगे तो आ जाएगा एक पूर्णांक एक बटा दस। देखिए ग्यारह को दस से भाग देंगे तो एक बार में लग जाएगा, तो भागफल को यहाँ पे लिखना है, शेष जो आएगा उसको यहाँ पे और दस को यहाँ पे लिखना है। जैसे देखिए ग्यारह को दस से भाग देते हैं तो एक बार में लगा, एक आ गया शेषफल, तो एक आया भागफल, भागफल को यहाँ पे जो नीचे है उसको शेषफल कहते हैं, तो शेषफल को ऊपर लिखेंगे और दस को यहाँ पे। छः, छः में है दो बटा सात प्लस तीन बटा पाँच, तो सात और पाँच का लघुत्तम क्या होगा, पैंतीस होगा, सात पच्चे पैंतीस, सात और पाँच का लघुत्तम पैंतीस होगा, क्योंकि सात और पाँच किसी से नहीं कटता है तो बस गुना कर देंगे ये दोनों को, तो सात पच्चे पैंतीस, ठीक है, सात और पाँच का लघुत्तम पैंतीस, तो सात पच्चे पैंतीस होता है, ठीक है, तो पाँच दो पच्चे कितना होगा, दस, सात पच्चे पैंतीस तो दो पच्चे दस लिख लेंगे यहाँ पे, पाँच सते पैंतीस तो तीन सते इक्कीस लिख लेंगे, तो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्कीस दस इकतीस, यानी इकतीस बटा पैंतीस इसका उत्तर होगा। ज ज में है तीन बटा आठ जोड़ चार बटा पाँच, तो यहाँ पे तीन बटा आठ जोड़ चार बटा पाँच है, तो आठ और पाँच का लघुत्तम लेंगे। आठ और पाँच का लघुत्तम क्या होगा, आठ पचे चालीस, क्योंकि आठ और पाँच किसी संख्या से नहीं कटेगा तो सीधा इन दोनों को गुना कर देंगे, तो आठ और पाँच का लघुत्तम आठ पचे चालीस, तो आठ पचे चालीस होता है, तो तीन पचे यहाँ पे पंद्रह लिख देंगे। देखिए आठ पचे चालीस तो तीन पचे पंद्रह, पची अठी चालीस तो चरी अठी बत्तीस, पाँच से चालीस आठ बार में कटता है तो आठ और चार को गुना करके यहाँ पे लिख देंगे, पची अठी चालीस तो चरी अठी बत्तीस। अब पंद्रह बत्तीस को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच दो सात, तीन एक चार, यानी सैंतालीस बटा चालीस। अब सैंतालीस को जब चालीस से भाग देंगे तो एक बार में लगेगा चालीस गुना एक चालीस, एक हो गया भागफल, सैंतालीस है तो सात आ जाएगा शेषफल, तो शेषफल को यहाँ पे लिखेंगे और चालीस को यहाँ पे, यानी सैंतालीस को चालीस से भाग देने पे एक पूर्णांक सात बटा चालीस होगा। झ झ में है एक बटा चार जोड़ एक बटा तीन जोड़ एक बटा दो, तो चार तीन दो का लघुत्तम हो जाएगा, चार तीन दो का लघुत्तम होगा बारह, चार तीन दो का लघुत्तम कितना हो जाएगा बारह, ठीक है। चार तीन दो का लघुत्तम निकालेंगे तो बारह आएगा, तो चार तिया बारह कटता है तो एक गु, तीन गुना एक तीन हो जाएगा यहाँ पे। देखिए चार तिया बारह, चार से बारह तीन बार में कटता है तो एक और तीन को गुना करेंगे तो तीन लिखेंगे, तीन से बारह चार बार में कटता है, तीन चौक बारह तो चार गुना एक चार, तीन चौक बारह तो चार गुना एक चार, दो छक बारह तो छः गुना एक छः, कितना आ गया, छः चार दस तीन तेरह, तेरह बटा बारह।
तेरह बटा बारह आ गया। अब तेरह को बारह से जब भाग देंगे तो बारह गुना एक बारह लगेगा, ठीक है, एक हो गया भागफल। अब तेरह में से बारह घटाने पे एक आ जाएगा शेषफल, और यहाँ पे बारह लिख देंगे तो पूर्णांक में इसको बदलने पे आ जाएगा एक पूर्णांक एक बटा बारह। तो तेरह को जब बारह से भाग देंगे तो कितना आएगा, एक पूर्णांक एक बटा बारह। इया एक बटा पंद्रह जोड़ दो बटा पंद्रह जोड़ तीन बटा दस, तो पंद्रह पंद्रह दस का लघुत्तम हो जाएगा तीस। पंद्रह पंद्रह दस का लघुत्तम तीस होगा, तो पंद्रह दूना तीस, तो एक गुना दो दो होगा यहाँ पे। पंद्रह गुना पंद्रह दूना तीस, तो दो दूना चार लिखेंगे। दस तिया तीस, तो तीन तिहाई नौ लिख लेंगे। कितना आ गया, नौ चार तेरह दो, चार और दो छः, छः नौ पंद्रह, यानी पंद्रह बटा तीस। कितना आ गया, पंद्रह बटा तीस, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए पंद्रह से तीस कट जाएगा दो बार में, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह से तीस दो बार में कट जाएगा, पंद्रह दूना तीस, तो ऊपर कुछ नहीं है तो एक लिख लेंगे, यानी एक बटा दो इसका उत्तर होगा। पंद्रह दूना तीस कट जाएगा तो ऊपर कुछ नहीं बचा तो एक बच एक लिख लेंगे, और बटा में दो है यानी एक बटा दो, इसका उत्तर कितना आएगा, एक बटा दो। ट ट में है तीन बटा दस प्लस चार बटा दस प्लस दो पूर्णांक एक बटा दस, तो पहले पूर्णांक तोड़ लेंगे तो हो जाएगा तीन बटा दस प्लस चार बटा दस प्लस पूर्णांक तोड़ने पे दस दूना बीस, देखिए दस और दो को गुना करेंगे तो दस दूना बीस, बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस, तो इक्कीस बटा दस आ गया। पूर्णांक तोड़ने पे दस और दो को गुना करेंगे, दस दूना बीस होगा, बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस और बटा में दस है तो इक्कीस बटा दस। अब दस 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 का लघुत्तम दस हो जाएगा, तीनों का हर बराबर है, ठीक है, तीनों का हर बराबर है, तो जब हर बराबर है तो अंश में जो है उसी को लिखेंगे, तो तीन प्लस चार प्लस इक्कीस, जब हर बराबर है तो अंश में जो है उसी को लिख देंगे, तो आ जाएगा चार तीन सात, इक्कीस सात अट्ठाईस, कितना आ गया अट्ठाईस, अट्ठाईस बटा दस। दो से देखिए कट रहा है, दो पचे दस, चौदह दूना अट्ठाईस, तो आ गया चौदह बटा पाँच। कितना आ गया चौदह बटा पाँच, ठीक है। चौदह दूना अट्ठाईस, पाँच दूना दस, दो से कट रहा था तो आ गया चौदह बटा पाँच। अब चौदह को जब पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूना दस, दो बार में लगेगा, ठीक है, पाँच दूना दस, लेकिन चौदह है तो चौदह में से दस घटाने पे चार शेष आएगा और बटा में पाँच, यानी दो पूर्णांक चार बटा पाँच इसका उत्तर होगा। चौदह को पाँच से भाग देंगे तो दो शेष, दो भागफल आएगा, चार शेषफल आएगा और पाँच यानी पाँच को यहाँ पे लिखेंगे तो दो पूर्णांक चार बटा पाँच। ठ, ठ में है चार पूर्णांक एक बटा दो जोड़ दो पूर्णांक एक बटा तीन जोड़ पाँच पूर्णांक दो बटा पाँच। तो पहले पूर्णांक तोड़ लेंगे तो चार और दो को गुना करेंगे, चार दूना आठ, आठ में एक जोड़ेंगे नौ बटा दो, तो चार पूर्णांक एक बटा दो हो गया नौ बटा दो, चार दूना आठ, आठ में एक जोड़ दिए नौ और बटा में दो है यानी नौ बटा दो जोड़ तीन दूना छः, छः में एक जोड़ दिए सात बटा में तीन है तो सात बटा तीन हो गया। अब इसका पूर्णांक तोड़ेंगे तो पच पचे पच्चीस, पच्चीस में दो जोड़ दिए सत्ताईस बटा में पाँच है तो सत्ताईस बटा पाँच। अब दो तीन पाँच का लघुत्तम लेंगे तो दो तीन पाँच का लघुत्तम हो जाएगा, तो दो तीन पाँच का लघुत्तम हो जाएगा तीस, ठीक है। दो तीन पाँच का लघुत्तम निकालेंगे तो तीस आएगा, तो दो से तीस पंद्रह बार में कटता है, पंद्रह दूना तीस, तो दो से तीस कितना बार में कटता है पंद्रह बार में, पंद्रह दूना तीस होता है, तो पंद्रह और नौ को गुना कर देंगे, पंद्रह नंबर एक सौ पैंतीस, ठीक है, दो से तीस पंद्रह बार में कटता है तो पंद्रह और नौ को गुना करेंगे एक सौ पैंतीस आएगा। तीन से तीस दस बार में कटता है तो दस को सात से गुना करेंगे सत्तर। पाँच से तीस छः बार में कटता है तो सत्ताईस को छः से गुना करेंगे सात छः बयालीस, छः दूना बारह चार सोलह, तो सत्ताईस छः एक सौ बासठ। अब तीनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा पाँच दो सात, सात तीन दस छः सोलह, तीन सौ सड़सठ बटा तीस। कितना आ गया? तीन सौ सड़सठ बटा तीस। अब देखिए तीस से जब तीन सौ सड़सठ को भाग देंगे तो बारह से लगेगा, बारह तिया बारह तिया छत्तीस होता है तो तीस गुना बारह हो जाएगा तीन सौ साठ, यानी बारह आ जाएगा भागफल। तीन सौ साठ आ जाता है बारह और तीस को गुना करने पे, तो यहाँ पे तीन सौ सड़सठ है यानी सात शेषफल बचेगा और बटा में तीस, तो बारह पूर्णांक सात बटा तीस। तो तीन सौ सड़सठ को तीस से भाग देंगे तो बारह पूर्णांक सात बटा तीस आएगा इसका उत्तर। ड ड में है तीन पूर्णांक पाँच बटा आठ जोड़ दो पूर्णांक एक बटा चार जोड़ चार पूर्णांक तीन बटा आठ। तो पहले पूर्णांक तोड़ लेते हैं तो आठ तिया चौबीस, चौबीस में पाँच जोड़ेंगे तो उनतीस, उनतीस बटा आठ हो गया। चार दूना आठ, आठ में एक जोड़ेंगे नौ, नौ बटा चार हो जाएगा। आठ चौक बत्तीस, बत्तीस तीन पैंतीस, तो पैंतीस बटा आठ हो जाएगा। तो आठ तिया चौबीस, चौबीस पाँच उनतीस, उनतीस बटा आठ, चार दूना आठ, आठ एक नौ, नौ बटा चार, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस तीन पैंतीस, पैंतीस बटा आठ। अब यहाँ पे आठ चार आठ का लघुत्तम आठ हो जाएगा, तो आठ से आठ एक बार में कटता है तो उनतीस गुना एक उनतीस हो जाएगा। चार दूना आठ तो नौ दूना अट्ठारह, आठ से आठ एक बार में तो पैंतीस गुना एक पैंतीस। अब उनतीस अट्ठारह और पैंतीस को जोड़ देंगे तो नौ आठ सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, हाथ में रहा दो, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः दो आठ, यानी बिरासी बटा आठ। कितना आ गया? बिरासी बटा आठ। अब देखिए दो से कट रहा है दोनों, दो चौक आठ, दो से इसको भी काट लेंगे, दो चौक आठ यानी इकतालीस दूना बेरासी, चार दूना आठ, कितना आ गया इकतालीस बटा चार। तो दो से दोनों कट रहा था, दो के पहाड़ा में दोनों आता है यानी दो से दोनों कट रहा है, दो से काट लेंगे, इकतालीस दूना बेरासी, चार दूना आठ, तो इकतालीस बटा चार आ गया। अब इकतालीस को चार से भाग देंगे तो दस चौक चालीस होता है, दस आ जाएगा भागफल, एक आ जाएगा शेषफल और बटा में चार लिखेंगे तो दस पूर्णांक एक बटा चार इसका उत्तर होगा। ढ दो पूर्णांक चार बटा दस, तीन पूर्णांक एक बटा पाँच, दो पूर्णांक चार बटा पंद्रह। तो पहले पूर्णांक तोड़ेंगे, दस दूना बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस बटा दस, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह बटा पाँच, पंद्रह दूना तीस, तीस चार चौंतीस, चौंतीस बटा पंद्रह। पहले इस तरह से पूर्णांक तोड़ लेंगे, दस दूना बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस बटा दस हो गया, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह बटा पाँच, पंद्रह दूना तीस, तीस चार चौंतीस, चौंतीस बटा पंद्रह। अब दस पाँच पंद्रह का लघुत्तम लेंगे तो दस पाँच पंद्रह का लघुत्तम हो जाएगा तीस, दस पाँच पंद्रह का लघुत्तम तीस होगा तो दस तिया तीस तो चौबीस तिया बहत्तर, पाँच छक तीस तो सोलह छक छियानवे, पंद्रह दूना तीस तो चौंतीस दूना अड़सठ, ठीक है, दस तिया तीस तो चौबीस तिया बहत्तर, पाँच छक तीस तो सोलह छक छियानवे, पंद्रह दूना तीस तो चौंतीस दूना अड़सठ। अब तीनों को जोड़ देंगे, छः दो आठ, आठ आठ सोलह, हाथ में रहा एक, नौ छः पंद्रह एक, नौ छः पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, बाईस एक तेईस, आ गया दो सौ छत्तीस बटा तीस। अब देखिए दो से कट जाएगा दोनों, पंद्रह दूना तीस, दो से ये भी कट जाएगा, दो गुना एक दो, दो गुना एक दो, दो अठी सोलह, यानी एक सौ अठारह दूना दो सौ छत्तीस, ठीक है, कितना आ गया एक सौ अठारह बटा पंद्रह।
तो दो से काटने पे आ गया एक सौ अठारह बटा पंद्रह, एक सौ अठारह दूना दो सौ छत्तीस, पंद्रह दूना तीस, तो आ गया एक सौ अठारह बटा पंद्रह। अब एक सौ अठारह को जब पंद्रह से भाग देंगे, ठीक है, तो पंद्रह अठी होता है एक सौ बीस, तो पंद्रह सते एक सौ पाँच लगेगा, सात बार में लग जाएगा। एक सौ अठारह में से एक सौ पाँच घटाएंगे तो तेरह आ जाएगा शेषफल, सात हो गया भागफल, और पंद्रह को यहाँ पे लिख देंगे, यानी सात पूर्णांक तेरह बटा पंद्रह इसका उत्तर होगा।